145 घंटे से ज़्यादा का समय गुजर चुका है और अभी भी वो 40 लोग अंदर फंसे हुए हैं, लेकिन उनको निकालने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। सामने आप देख सकते हैं कि जो इंदौर से ऑगर मशीन थी, ड्रिलिंग मशीन, वो यहाँ पहुँच चुकी है। दस बजकर ग्यारह मिनट पर ये जॉली ग्रांट एयरपोर्ट पर उतरी थी देर रात। उसके बाद ट्रकों के माध्यम से सड़क के द्वारा यहाँ भेजी गई है। पूरा जो समय था, जो सात आठ घंटे का सफ़र था, वो ग्रीन जोन बना रखा था और पुलिस इसको एस्कॉर्ट करते ला रही थी। सामने देख सकते हैं कि वहाँ पर एक मंदिर बनाया गया है। इसी मंदिर की बात की जा रही थी क्योंकि जहाँ एक तो एक तरफ टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है, जहाँ मशीनों का यूज़ किया जा रहा है, वहाँ ऊपर वाले को भी याद करके, क्योंकि ये बेहद ही जिस तरीके से कठिन काम है और सभी इस पर लगे हुए हैं। अब ऊपर एक जो ट्रॉली मशीन से ऊपर अभी एक कोई ऊपर व्यक्ति जा रहे हैं, लेकिन वो सामने मंदिर है, वहाँ पूजा चल रही है, वहाँ पूजा मंदिर बनाया गया है और इसी जगह पर ही कहा गया है कि यहाँ पे मंदिर बनेगा। यानी जैसे ही इंदौर से मशीनें आई, वहीं पर पूजा, पूजा एक मंदिर बनाया गया और पूजा अर्चना करके वो अंदर जा रही है। तो लगातार एक कपड़ा टांगा जा रहा है, वहाँ पे पुजारी ऊपर चढ़े, वो आप देख सकते हैं कि पुजारी है पूरे विधि विधान से जो भगवान को ऊपर परमात्मा को याद करते हुए वहाँ पर एक पीला कपड़ा, जो पीला कपड़ा अक्सर भगवान को यहाँ पर पहाड़ों में अर्पण किया जाता है, वहाँ से उस पर अलग-अलग विधि में जो मंत्र होते हैं वो तमाम उसको लेकर यहाँ पर अभी लगाया जाएगा और शुरुआत की जाएगी, तेज़ी से शुरुआत की जाएगी। और एक ही लक्ष्य है, किसी भी तरीके से उन चालीस ज़िंदगियों को बचाना है और बाहर लाना है। NDTV India से सिलक्यारा टनल से Kishore Rawat.